हमारी इसकी पहले चैप्टर में एक पॉइंट है 1.4 में आता है सकारात्मक एवं आदर्शक अर्थवस्थ तो होता क्या है कि हम लोग ने बात की थी कि हमारी अर्थवस्था में कुछ केंदरी समस्या होती है क्या बनाने चाने चाइन चाहिए कैसे बना जाना चाहिए फिर जो बन गया है उसका वितरण कैसे होना चाहिए तो इन सारी समस्या के होता क्या है कि अलग अलग तरह की क्रिया विद्यां होती है मतलब मेकेनिजम्स होती है क्या होती है क्रिया विद्यां होती है और उन क्रिया विद्यां से डरना नहीं है इनको समझना है कि हो क्या रहा है बहुत ही आसान चीज़ें बस उनके लिए ने ने शब्द आते हैं तो शब्द को हम ल की तरी नहीं सकता तो हम लोग नीउ बदल देंगे तो हम लोग कर थे क्या है अपने हिसाब से किसी समस्या के बहुत सारी और अलह.- विन सं कंद्ध रएक सही है। वैसे ही कुछ लोग कहते हैं कि ऐसे नहीं करो, इस तरह ऐसे करो, फिक अब ये समझ ये, हमारे पास क्या है, एक है समस्या, टिक, आर्थिक समस्या में बहुत सारी सबसे पहले समस्या क्या थी, कि संसाधनों का विनिधान कैसा हो, resources का allocation कैसा हो, यही थी ना, अब इस समस्या का अलग अलग लोग हैं, बहुत सारी विद्वान लोग हैं, किसी ने बोला कि ये तरीका जाद अच्छा है, किसी ने बोला ये तरीका जाद अच्छा है, किसी ने बोला ये तरीका जाद अच्छा है, तो क्या हो गया है, अलग अलग तरह के समाधन हो गया है, तो एक तो हो ग अब अगर आप ये confuse हो रहा है कि इतने सारे समधान कैसे आजाएंगे एक इसमस्या है माल लो मेरे पास 100 रुपए है अब 100 रुपए कैसे खर्च करों मैं गया मेले में सामान खरीदने के लिए तो 100 रुपए में तो बहुत सारी तरी से खर्च किया सकता है कोई बोलेगा नहीं नहीं पहले अलू कित्की खालो कोई बोलेगा नहीं एक मुशी परिम्चंद की कहानी भी थी जिसमें कुछ बच्चे होते हैं वो सामान खरीदने के लिए जाते हैं और उसमेंसे एक बच्चा होता है जो अपनी गरीब आर्थिक विवस्ता जब होती है, अर्थ सास की बात करते हैं, तो समस्या पहली यही आती है, कि संसाधनों को कहां कहां पर लगाया जाए, तो बहुत सारी possibilities हैं, बहुत सारे options हैं, ठीक, उन में से अलग-अलग तरह के समाधान हो जाएंगे, कोई अर्थ सास्त्री होगा, कोई economist होगा, वो बोलेगा, कि यह समाधान बहुत अच्छा है, दूसरा बोलेगा, नहीं नहीं, आपको समाधान अच्छा नहीं है, यह वारा समाधान अच्छा है, तो अब होता क्या है, कि जब अलग-अलग तरह के मरबा समाधान आ गया है, इन में से कौन सा समाधान अच्छा है और कौन सा खराब है ुसके लिए जो पढ़ने की कोशिस करते हैं तो होता क्या है कि अर्थ सास्थकर हम लोग दो नजरीय से देखने की कोशिस करते है एक होता है सकाम्पन और एक होता है आदर्शक और एक जो इसमें भी भहत ятельी बात यह ना वह प्रॉपर नहीं है थोड़ा बहुत इधर उदर एक दूसरे के बाउंडरी में जाते रहते हैं खास और से कब जब केंद्री जो हमारी जो हम लोग ने पहले बात की ती जिसमें क्या होता है कोई केंद्र में कोई अथारिटी है वो पहले से योजना बदे तरीके से विकास करती है अर्थ वस्ता का तो वहाँ पर उन दोनों पालों में कोई बहुत अंतर नहीं होता है वो लाइन होती वो बिगड़ भी जाती है आ और उन समाधान को देखने की कोशिस करते हैं कि अच्छा यह समस्य आतो इसका यह समाधान ऐसा बनेगा आधर्शक में क्या करते हैं इसको इंगलिस के बोलते हैं जाओ हाइर एजुकेशन में जाओगे ना तो सब कुछ इंगलिस में पढ़ना पड़ेगा मैं भी पहले हिं normative में क्या होता है normative में देखा जाता है कि यहां आपने जो समाधान पहला बनाया है उस समाधान का परिणाम क्या निकलेगा समाधान किस चीज़ का बनाते हैं हम लोग economics में पहला पहली चीज़ होती है कि संसाधनों का विरिधान कैसा हो किस चीज को बनाने में कौन कौनसे चीज़े लगा जानी चाहिए और दूसरा का होता है जब आपने चीज़ों को बना दिया जो फाइनल वस्तमे बन गई जो अन्तिम मिश्टन बना किसका वस्तमों का और सेवाँ का हम लोगों न वस्तमों के पहले बात की थी सिस्टम बनाने की कोशिस की जाती है तो इन समाधानों के हिसाब से अब पहले समाधान से क्या होगा संसाधनों का कोई एक वित्रण हो रहा होगा और जो वस्तों बनी है उनका कुछ और वित्रण हो रहा होगा तो आदर्शक अर्थ सास्त्र में हम लोग क्या करने के कोशिस करते हैं, हम लोग judge करने के कोशिस करते हैं, निर्णा लेने के कोशिस करते हैं, कि ये समाधान वास्ता में अच्छा है कि नहीं, किस basis पर, इस basis पर, कि इस समाधान के बाद से जो परिणाम निकलेगा, वो परिणाम अच्छा होगा या नहीं होगा, ठीक है, तो वो हम लोग करते हैं आदर्शक अरसास में, सगारात्में को लोग देखते हैं कि हाँ, सीरिस यह देखने कोशिस करते हैं कि यह समझ चाहिए हैं, तो इसके लिए इस तरह का सिस्टम बनाया जाना चाहिए, दोनों मे से कोई पूछता है, क्या पूछता है, कि आपने ये पूरी कहानी सना दी, लेकिन हमें सीधे सीधे शब्दों में बताओ कि क्या होता है सकारात्म, क्या होता है आदर्शक अरसास, तो हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि भाई, पहला जो समाधान है, उसमें क्या क्या हो रहा वो आजाएगा हमारा सकारात्म कर्सेसास्त के अंदर और पहले वाले समाधान के बाद से जो परिणाम निकल ला है उसको आप evaluate करने की कोशिस कर रहे हैं evaluate मतलब उसका मुल्यांकन करने की कोशिस कर रहे हैं कि यह चीज अच्छी है या खराब है वो चीज आ जाएगी किसमें आदर्शक में यानि कि फिर से समाधान में क्या होगा पहले समाधान में क्या क्या होगा यह अधन करने की बात आती है सकारात्म कर्सेसास्त में और उसके परीडाम को देखने की बात की परिडाम उसका अच्छा हो रहा है या खराब हो रहा है उसको देखने की बाद आ जाती है आधर्शक और से सात में और जैसा मैंने पहले बताया था यह दोनों बहुत ही अलग नहीं है जब इनका आप वास्ता में, रियल लाइफ में, वास्तविक जीवन में, जब आप इन दोनों को अप्लाई करने की कोशिस करोगे, जब इस पर वास्ता में रिसर्च चल लए होगी, अनुसंधान हो रहा होगा, तो उस समय पर ऐसा नहीं होगा, कि आप अलग-अलग पाले में ठीक है, तो यह हम लोगों का एक टॉपिक सा, जो हम लोगों ने कर लिया, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो प्लीज इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, आपके अपने चैनल अपनी क्लास को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को प्रेस करन नाम भूलें, थैंक यू वरी मॉच, एव नाइस दे,